दोस्तो रिंग एप्लिकेशन में एक बहुती बड़ा अपडेट आ चुका है जिसमें बताया जा रहा है कि अब आप रिंग लिमिट का यूज नहीं कर पाओगे यानि कि नए यूजर को रिंग लिमिट नहीं मिलेगी और जिसके पास ओल्डरी रिंग लिमिट है वो उसका यूज नहीं कर पाएंगे तो यह बहुत सारे लोग इसके बारे में बता रहे हैं तो उस पर कितनी सचा है उसके बारे में आज के वीडियो में हम बात करेंगे हमें यहाँ पर खुद link limit मिली हुई है तो क्या हम इसका use कर पाएंगे या नहीं उसके बारे में भी बताएंगे power loan के बारे में बताएंगे और यहाँ पर इस update में क्या क्या changes हुआ है उसके बारे में भी हम आज के वीडियो में complete detail में बताएंगे तो अगर आप भी रिंग के user हो तो उम्मित करते हैं कि आप इस वीडियो को सुरू से लेके अन तक जरूर देखेंगे मैं guarantee देता हूँ कि आपके मन में रिंग application के लेकर जो भी doubt है वो सारे gear हो जाएंगे दोस्तो अगर आपको एक वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरू कर देना और अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल एकन डबा कर ओल नोटिफिकेशन ओन कर दो तो दोस्तो सबसे पहले अगर आप रिंग जूजर हो तो यहाँ पर आप देख सकती हो रिंग application में एक update आ चुका है इस update में दोस्तो कुछ bugs fix हुए है और इसका interface थोड़ा बहुत change हुआ है और साथी में दोस्तो बहुत चारे लोग बताते है कि अब ring limit का use नहीं कर पा रहे है तो आज में दोस्तो आपको live proof दिखाऊंगा कि क्या हम सच में ring limit का use नहीं कर पार रहे है और यह power loan क्या है और power loan किन किन को मिलती है तो वो सारी जानकर हम बताएंगे लेकिन उसके पहले दोस्तो यहाँ पर आप इसकी rating देखो तो 4.2 की rating है और 10 million से पे जादे लोगों ने इस application को download किया हुआ है और यहाँ पर दोस्तो प्ले स्क्रीन शोट होते है तो उसमें दोस्तो पहले ring limit का option भी मिलता था यहाँ पर सरी power loan के बारे में है अब बताया हुआ है और यहाँ पर eligibility criteria तो same ही रखा है कि आपकी minimum उम्र एक कीशेर होनी चाहिए आप एक Indian national होने चाहिए और documentation की बात करें तो आदर कार्ड और पेन कार्ड के ही जरूत पड़ेगी उसके अदर पर ही यहाँ पर दोस्तो अब आपको power loan मिलेगी ऐसा इसका कहन आए और यहाँ पर जो भी loan मिलती है वो एक RBI register NBFC company के थुरू ही मिलती है नीचे इसका contact support वगरा भी दिया हुआ है अब यहाँ पर दोस्तो बात यह आती है कि क्या अब यहाँ पर ring limit बन हो चुकी है और जिनके पास already ring limit है वो उस limit का use कर पा रहे है या नहीं तो उसके लिए दोस्तो हम इस application को open करेंगे यहाँ पर दोस्तो मुझे सिर्फ ring limit मिली थी power loan नहीं मिली थी यहाँ पर दोस्तो हमने आपके सामने इस application को update किया है अब यहाँ पर open करके देखेंगे कि क्या हम हमारे limit का use कर पा रहे है या नहीं अगर हम कर पाएंगे तो उस limit को हम अपने bank account में transfer करके भी आपको बताएंगे और उसका repayment करके भी आपको बताएंगे ठीके तो हम यहाँ पर दोस्तो इस application को open करेंगे तो सबसे पहले update के बाद इस application का interaction फिर शाएगा तो यहाँ पर दोस्तो इसके interaction में तो बताएंगे हुआ कि यहाँ पर 35,000 रुपे की instant credit ले सकते हो लेकिन actual में क्या हम इस limit का use कर पा रहे है यह नहीं वो आगे हम आको बताते है तो यहाँ पर दोस्तो हम next next करते जाएंगे उसके बाद यहाँ पर हमें get start पर क्लिक करेंगे तो हमसे यहाँ पर mobile नमबर पुछेगा तो अगर आप ओर इस application के user हो तो आपको अपना register mobile नमबर यहाँ पर enter करना है पहले हमारी कुछ 17 से 18,000 रुपय लिमिट थी उस पैसे मैंने 500 रुपय का transaction किया था और टाइम पर रेपिमेट करेंगे था तो अभी यहाँ पर दोस्तो हमारी लिमिट इन्होंने increase कर दी है और okay go it पर click करेंगे तो यहाँ पर दोस्तो आप लाइप रुप देख सकते हो हमारी लिमिट है 19,600 रुपया यहाँ पर हमें सिर्फ रिंग लिमिट मिली है पावर लोन हमें नहीं मिली है पावर लोन मिलती है तो यहाँ पर दूसरा option सो हो जाता otherwise यहाँ पर रिंग लिमिट के जगह पर पावर लोन लिखा हुआ आज जाता अब इस limit में से हमने 0 limit का यूज किया है अब update के बेर दूस्तों यहाँ पर एक और option जोड़ गया है जिसमें बताये गया है कि pay to merchant यानि कि हम merchant के वहाँ पर QR code scan करके भी यहाँ पर इस limit का प्या कर सकते है लेकिन दूस्तों यहाँ पर हम scan and pay script ring के merchant को ही कर सकते है अधर कोई QR code यहाँ पर scan नहीं होता उसके लावा bank transfer का भी option हमारे किसमें तो available है और उपर scanner का option भी available है अब यहाँ पर दूसरा कोई update आया है तो फटा फट शेद देख लेते है उसके बाद यहाँ पर हम इस limit को bank में transfer करने का process भी आपको बताएंगे वो transfer हो रही है तो उसका repayment करके भी आपको बताएंगे तो update के बाद नहीं है future देखने के लिए सबसे पहले यहाँ पर more पर click करेंगे तो नहीं यहाँ पर तो शिप bank transfer है यहाँ पर हम develop पर click करके यहाँ पर offer पर click करेंगे तो हमारा bank account यहाँ पर already add है तो यहाँ पर आ जाएगा हम यहाँ पर दुसरा bank account भी add कर सकते है तो हम यह account में money transfer करना चाते है तो यहाँ पर हम इससे select करेंगे यहाँ पर इस box पर click करेंगे और continue पर click करेंगे तो हमारे समने अगला page open होगा जिसमें अब यहाँ पर हमारी amount एंटर करनी है कि कितनी amount हम अपने bank account में transfer करना चाते है और यहाँ पर दोस्तों जितनी भी amount हमारे bank account में transfer करेंगे उस पर 9.3% transaction fees लगाई जाएगी वो यहाँ पर भी इन्होंने बताया हुआ है ठीक है तो यहाँ यहाँ पर हम काम करते हैं हमें अभी loan की जरौत तो नहीं है लेकिन यहाँ पर यह link limit का हम use कर पा रहे है या नहीं वो देखने के लिए सिर्फ 100 रुपया का transaction करके आ को दिखाते हैं यहाँ पर 100 रुपया एड करेंगे और continue पर क्लिक करेंगे जैसे continue पर क्लिक करेंगे तो य अब यहाँ पर हमें थोड़ी दिर वेट करना है तो यहाँ पर हमरे transaction successfully हो जाएगा यहाँ पर लाइफ रूपया का transaction successfully हो चुका है यहाँ पर update और time भी देख सकते हो अब यहाँ पर दूस्तों go to home page पर हम क्लिक करते हैं तो हम home page में आ जाएंगे और उपर हमें message वगर भी आ हने लगे हैं अब यहाँ पर home page में अब देखो हमरे limit हो चुकी है उननीस से जार पांसो सत्याशी पहले चेस्टों सत्याशी रूपया था अब पांसो सत्याशी हो चुका है और यहाँ लिमिट में यहाँ पर 100 रूपया एड हो चुका है यानि कि हमने 100 रूपया का transaction यहाँ यहाँ पर दोस्तो लिमिट को transfer करके विए अपने bank account में दिखा दिया है तो क्या अभी आप अपने limit को transfer कर पा रहे हो या नहीं मुझे comment में जरूर बताना अब दोस्तों हमरे due date तो 29 दिन का बात की है लेकिन यहाँ पर दोस्तों आज हम इस limit का repayment करके विए आपको तो उसके लिए यहाँ पर एक option मिलेगा पर अरली तो सिंपल हम उस पर क्लिक करेंगे तो हमारे समने कुछ इस तरीके से इंटर्फिस आएगा अब यहाँ पर दोस्तों हमें अमाउट सूज करनी है कि क्या हम total amount का repayment करना चाते है तो हम यहाँ पर दोस्तों total amount का repayment करेंगे तो यहाँ पर हम पहला option सूज रखेंगे और यहाँ पर सूज payment method पर क्लिक करेंगे तो हमारे समने दोस्तों payment method सूज करने के लिए कुछ इस तरीके से इंटर्फिस आएगा पहला ऐसा option नहीं आता था अब यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर ring upi का option है और एक कंपन आनगे money transfer कर सकते हो तो अगर आपके पास ring upi है तो आप ring upi रूपिक कर सकते हो नहीं को यह पर हम और दिशा अब होड़ा है चटिम यहां पर दोस्तों OrOI में हम आज सोरीऩ कर तो यहां पर फोन पर क्लिक करेंगे तो में रीडर कर दिया जाएगा अभा कtsåर अब यहां पर दोस्तों हमेश्पर क्लिक कर दिना है और अहां पर आप देख सकते हो हमरा एंचर सक्सेस्ट्फर मैं हो चुका अब यहां पर दूस्तों मैं और इंट्रेस्टिंग बात बता रहा हूं कि पहले जब हम रिंग अपली केसन में रीपेमिट करते थे तब वहां पर ट्रांजेक्शन फिस तो लगाई जाती थी लेकिन जिस वह यूपिए से रीपेमिट करते थे वहां पर एक और फिस लगाई अब टेट होने में थोड़ा वक्त लगता है ठीके तो यहां पर दूस्तों अभी हम रिंग लिमिट का यूज कर पा रहे हैं यहां पर हमारी लिमिट को हमने बेक में ट्रांसफर करके भी बता दिया है और उसका रीवेमिर करके भी आपको बता दिया है लेकिन जिन लोग य जो लाग रुपय तक के लिमिट मिलती है जिसे आप यह मैं में यूज कर पाते हो तो जिन लोगों ने पावर लूट का यूज अकबर कर लिया है उसके लिए उसको मिली जाए उसके लिए भी अभी apply करना होता है उसके बाद पता चलता है कि यहां पर loan मिलती है या नहीं तो यहां पर हो सकते हैं दोस्तों नहीं उजर के लिए यहां पर रिंग बन करती हो लेकिन जो existing customer है वो तो अभी भी रिंग लिमिट का यूज कर पा रहे है यहां पर आपने लाइफ रूप देख लिए ठीक है तो क्या आप इस लिमिट का यूज कर पा रहे हो या नहीं आपको क्या पावर डून मिली है रिंग लिमिट मिली है आप रिंग के कौन से फीसर का यूज कर पा रहे हो मुझे comment में एक बर जरूर बताना तो चले दोस्तों आज पासके वीडियों बस इतना ही उमिद करते हैं कि आपको एफ वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई हो तो like, share, comment and subscribe करना ना बुले तो चले दोस्तों मिलते को रहे सी next वीडियो के साथ तब तक के लिए good bye